हाँ जी स्टूडेंट, कैसे हैं आप? तो मैं बहुत बच्चों का एक management account का एग्ज़ाम है सिक्स को, आपका BCom final year semester five की बात कर रहा हूँ मैं, ऑनर्स की बात कर रहा हूँ यहाँ पे मैं। आप सभी का एग्ज़ाम है, काफ़ी बच्चों का डिमांड आ रहा है कि सर आप ऐसा करिए, क्यों ना करते कि हमारे लिए भी कुछ एफएम में जैसे हमारा एग्ज़ाम गया था फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, कुछ ऐसे चैप्टर्स बताइए जो हम करें और उसमें से एग्ज़ाम श्योर श्योर आ जाए। तो मैं उसी के अकॉर्डिंगली मैं बता रहा हूँ कि आपको क्या क्या प्रिपेयर करना है। तो सबसे पहले सर पीवीआर आपको प्रिपेयर करना है, प्रॉफिट वॉल्यूम रेशो, जिसमें से 15 मार्क्स का क्वेश्चन आना तय है। 15 मार्क्स का आपके पास बचे हैं आज का दिन, कल का दिन और परसों 5 तारीख तक, 6 को तो आपका है एग्जाम। सर इसके अंदर कितना टाइम लेना है? सर इसके अंदर आप वन डे लीजिए, मैं मना करूंगा ज्यादा दिन मत लीजिए। फॉर्मूला बेस है, पहले कुछ वीडियो को आप देखिए और ऑब्जर्व करिए, उसके बाद सेल्फ प्रैक्टिस पे जाइए। इसके साथ ही जैसे ही पीवीआर आपका खत्म हो जाए, मैं कहूंगा एब्जॉर्प्शन कर लीजिए। एब्जॉर्प्शन सर इसके अंदर से क्वेश्चन आता है नहीं आता, लेकिन ये आपस में एक दूसरे से थोड़ा सा कनेक्टेड है, दैट्स वाई मैं कहूंगा कि आप एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग कर लीजिए। सर इसके अंदर आप सिर्फ वन आवर मतलब कि हाफ डे लीजिए, ज्यादा नहीं लीजिएगा, हाफ डे। सर इसके जैसे ही खत्म होता है बजटरी करिए। बजटरी के अंदर आप कम से कम वन से टू डे लीजिए, और इसके अंदर भी फ्लेक्सिबल बजट सबसे पॉपुलर है, तो मैं मान के चल रहा हूं इसके अंदर दो दिन लग जाएंगे आपके बजटरी कंट्रोल के अंदर। तो एक पीवीआर हो गया, एब्जॉर्प्शन हो गया, बजटरी कंट्रोल हो गया, दो दिन। इसके बाद आपने करना है sir decision standard standard costing. Sir standard costing में काफी सारे बच्चों की क्वेरी आ रही है कि सर आपने स्टैंडर्ड में पूरा नहीं कराया। तो मैंने एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बोलूं कि आपके एग्जाम में सवाल ही मटेरियल और लेबर का पूछा जाता है, ओवरहेड का बहुत रेयर पूछा जाता है। मैं फिर भी एंड एंड में आपका ओवरहेड का वीडियो बना दूंगा, लेकिन पूछा यह जाता है इसके ऊपर अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। सर टेन ईयर के सारे क्वेश्चंस कर लीजिए। अभी मैं टेन ईयर के भी डाउट लूंगा कुछ बच्चों के जो बच्चे पढ़ रहे हैं, और साथ के साथ किताब के जो आपके एम एन अरोड़ा बुक है उसकी भी आप प्रैक्टिस कर लीजिए। इसके बाद सर फाइनल चैप्टर आता है decision making. Sir decision making को जरूर करके जाएं, इसमें से एक सवाल आएगा पंद्रह नंबर का। मैंने आठ ही सवाल कराए हैं, वो आठ सवाल अच्छे से करके जाइए और पेपर के पैटर्न को देख के जाइए। तो ये सारा का सारा पैटर्न रहेगा। पहला चैप्टर थ्योरी, सर थ्योरी भी जरूर पूछा जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन जो होगा वो थ्योरी का होगा, सेकंड क्वेश्चन होगा आपका वो प्रैक्टिकल होगा, third fourth fifth theory practical कुछ ऐसे मिक्स रहेगा। करना क्या है, एक शॉर्ट फॉर्म में एक कंक्लूजन बताऊं। सर पीवीआर कर लेते हैं, एब्जॉर्प्शन कर लेते हैं, सर बजटरी कंट्रोल कर लेते हैं, इसके बाद हम कर लेते हैं कौन सा स्टैंडर्ड, लास्ट में डिसीजन मेकिंग। हाँ मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो बच्चा चाहता है कि स्टैंडर्ड इनसे कोई लिंक नहीं, हाँ डिसीजन मेकिंग का जरूर इनसे लिंक है, तो पहले डिसीजन मेकिंग को शिफ्ट कर दीजिए, बाद में आप किसको कर दीजिए स्टैंडर्ड को। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं, और आप करेंगे तो आपका होपफुली चैप्टर खत्म हो जाएगा। काफी बच्चों का कहना है कि सर इसमें भी कुछ स्टार मार्क लगा दो, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दो ताकि हम कर पाए। तो मैं बच्चों आपको यही बोलना चाहूंगा, करने का बहुत सिंपल सा तरीका, मैं लगा दूंगा स्टार मार्क, लेकिन जो कॉन्सेप्ट वाले वीडियो हैं, जो कॉन्सेप्ट वाले वीडियो हैं उसको क्या करना है आपको, सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट वाले वीडियो को मैं स्टार लगा दूंगा, बाकी क्वेश्चन जरूर प्रैक्टिस करिएगा, नहीं तो पेपर में जाके ब्लैंक हो जाएंगे आप। तो ये सारे चैप्टर बहुत छोटा सा सिलेबस है, पांच ही चैप्टर हैं आपके, 75 मार्क्स के आएंगे, तो इनको अच्छे से कर लीजिए और करने के बाद आपका पेपर अच्छे से जाएगा। मैंने सीक्वेंस बता दिया, पीवीआर, एब्जॉर्प्शन और बजटरी के बाद डिसीजन मेकिंग। इसके बाद सर एक चैप्टर और है रेलेवेंट कॉस्ट, आधे घंटे की वीडियो है, देख के लास्ट टाइम पे भी कर लेंगे। सर थ्योरी में क्या होगा, टेन ईयर के अंदर जो थ्योरी है उस थ्योरी को आप अच्छे से लर्न कर लीजिए। अब मैं एक काम करूंगा कि उसमें से भी कुछ सेलेक्टिव, जैसे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मैंने थ्योरी को सेलेक्ट करके कट करा था, मैं कल फ्री रहूंगा, कल मैं आपके लिए ये काम कर दूंगा। सर जो बच्चे यूट्यूब पे हैं कैसे पढ़ें, यूट्यूब पे सारा चैप्टर लगभग मैं कोशिश कर रहा हूं डालने की, वो डल जाएगी होपफुली दो दिन में। जो बच्चे एप्लीकेशन पे, जो उन बच्चों के डाउट रह गए एप्लीकेशन पे ज्वाइन होना चाहते हैं तो उनका बहुत ही नॉमिनल फी रहेगा, जो नाम मात्र का फी रहेगा वो भी सिर्फ सर्वर चार्ज रहेगा। कस्टमर केयर का नंबर डाल दूंगा, आप जाइए बात करिए, कांटेक्ट करिए, आप बोलिए सर हमारा दो दिन बाद पेपर है, हमें इतना ही हम अफोर्ड कर सकते हैं, इतना पेमेंट कर सकते हैं, सर्वर कॉस्ट वो बता देंगे कि सर्वर कॉस्ट इतना है और इतने में आपका हो जाएगा, सिर्फ server cost nominal. Sir nominal में काफी सारे बच्चे ऐसे, मैं फीस का इसलिए नहीं बोलता ना कि काफी सारे बच्चे फिर पुरानी वीडियो बोलते हैं कि सर आपने तो इतना बताया था, मैं दो दिन के हिसाब से बता रहा हूँ, ये दो दिन का क्या होगा, दो दिन का फीस आपका जो नॉमिनल हो सकता है एकदम मिनिमम से मिनिमम उस पर बात कर लीजिए आप। तो होपफुली आपको हेल्प मिलेगा। कौन सा चैप्टर पहले करना है, तीन दिन की स्ट्रेटेजी बनाइए, अभी बैठ जाइए, पीवीआर को आज आज खत्म कर लेना आपने, बहुत बच्चों ने कर लिया है तो सर एब्जॉर्प्शन और बजटरी को निपटा दीजिए, बजटरी में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। हाँ इसमें प्रोडक्शन बजट मैंने नहीं डाला है यूट्यूब पे, मैं धीरे धीरे उसको अपलोड कर दूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम इसी तरीके से नेक्स्ट स्ट्रेटेजी नेक्स्ट वीडियो के साथ।